नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 शोला और 17 मार्च के आपके राशी के महाराशी फल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश्मी बर्तिडे है या फिर इनवसरी है आप शबी का मरत्रब से देर शारी शूप खामनाए आप दिन दोगनी रात चौगनी तरीके करें तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं यश्मी कराओं के इस दिदी कैश होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इने शबी का शुर आपकी राशी पर क्या होगा किन-किन चीजियों को लेकर याश्मी आपको शौओ दोने नहोगा और आकिर कौन-कौन से कारी आपके लिए भागे शले होंगे दोस्तों याश्मी आपका लबलाइब के शर हैगा सौअस के सरेगा के रिट के शर हैगा दोस्तों इन तीन दरों में आपका पारीवलिक जिएँ के शर हैगा आरतर इस्तिती और धन को लेकर इस्तियां के शोटत होंगे इन शबी की महत्तपून जान कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्कल ही मिशना करें और शुरू चुले कर अंत तक जरूर देखें दोस्तों वीडियो के अंत में बहुत त्याची उपाय दिये रहे हैं और शुर पहले दोस्तों यह दिया आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को पिर सबस्क्राइब कर लें शुराते बेल आइकन को प्रेश कर के अल पर्क्ष लेट कर दें तो यह दोस्तों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गरहों के इस्ति के बारे में सबसे पहले दोस्तों 15 मार्च की बात करें तो दोस्तों यह दिन मंगलवार का दिन रहेगा शुलबज़कि द्वा से तिति रेगी और दोसओं यह दिन आशलेशा नामका नश्चत रहेगा यह दोस्ओं इजन यह दिना युग की बात करें तो दोसओं दिन शुक्रमा नामकर शुत नकर शुभियोग और दिलेती नामकर शुभ yolग रहने वाले हैं जो दोसों इसको प्रांती दिन राओं कल के शमय की बात करें अर्थात अशुप शुमय की दोसों ध्यान रहे आप यह शुमय कोई भी शुब और महत्मुन काने को भूल शे भी ना करें तो दोसों यह शमय रहेगा शाम के तीन बचकर चोंतिश मत चले कर शाम के पांच बचकर तीन मिट तक और दोसों चेंदरमाय दिन करकराशी को प्रांस शुब राशी में शुब जाएंगे में दोस्तों अगले दिन की बात करें तो दोस्तों इस दिन बुदवार का दिन रहेगा शूल पसकी तरोदसी तिथी रहेगी दोस्तों इस दिन मघा नाम का नशत रहेगा और शाद दोस्तों इस दिन शूल नाम का शुभियोग रहने वाले हैं या दोस्तों इस दिन राहू कलकर शमय तोपर के 12 बचकर 35 मुट चले कर दोपर के 2 बचकर 5 मुट रहेगा और 4 माई दिन शिंग राशी पर ही शुनचार करेंगे मैं दोस्तों आगरे दिन 17 मार्च की बात करें तो दोस्तों गुरू वार का दिन होगा चतरो दसी तिती रेगी और दोस्तों इस दिन कुरू भावड़ी नाम का नच्चत रहेगा दोस्तों आगरे दिन में शुल नाम के उक्यो प्रांती गंडर नाम का शुब्यों गुरहने वाले हैं राउक कल के शमय दोपर के दो बच कर चार मट सरेकर शाम के तीन बच कर चोटिश मट रहेगा और दोस्तों चनरमाई दिन शुख राश्य को प्रांत करने राश्य में शुचार कर जाएंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं तीन दिनों की जो गरहों के श्तिती है और चनरमाई के जो गोचर है आपकी राश्य पर क्या क्या प्रभाव लिकराती है चले दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार्शी दोस्तों यश में आर्थिक मामलों में आप एक अच्छी इस्तिती का अनंद लेशकते हैं दोस्तों यश में गुरू की कृपाद रिष्टी आप पर बनी रहेगी जिसके कारण आपके प्रयाशों को सफलता मिलेगी दोस्तों धर्म के प्रती रूची यश में बढ़ी रहेगी मताद धर्म और समाज से आप समनित कार यश में संपादित करेंगे वह दोस्तों नेगेटिव की बात के तो यश में जिवन साती के माता पिता के साथ जो आपका शमन ठीक नहीं है तो दोस्तों दोनों पक्षों के शाहत बात करके समानजय से बिठाने की कोसिस करें दोस्तों आप अपने सांत और समाज़दारी पुर्ण वैवार्शिप हर काम परिशानी को दूर कर सकते हैं अपने अधिनस्त करमचारियों से आप यर्श में सत्र करें दोस्तों इन दिनों में आपके लिए खुद का एक काम शुरू करने का शमय हो सकता है अगर आप में कोई विश्यस कला का ज्ञान है या फिर आप अपनी किसी खुबी को करेर के रूप में आगे ले जाना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए प्लानिंग करने का शही शमय होगा दोस्तों यह शमय आपको अपने लिए फिर से नए शीरे से सोचने की आवशकता होगी दिन आपके लिए लाब देने वाले शमय गुज़रेंगे दोस्तों यह पूर्य शमय अपनी कोशिस आप जारी रखें वह दोस्तों इन सभी समयों में आपके करेर को लेकर बात करें तो दोस्तों यह शमय जौब में आपका मन लगने की थोड़ी कम संभावना है दोस्तों यह शमय आप भोरियत महसूस कर सकते हैं लेकिन दोस्तों नए काम की तलाज भी आप यश्मे कर सकते हैं और दोस्तों वेवसाय और उन्नती के लिए काफी यश्मे फाइदेमन सावित भी होगी हलांकि दोस्तों आपकी आमदनी में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिल सकती है दोस्तों यश्मे अगर आपकी लव ल एक दुसरीय को आप तोफे देंगे दोस्तों यह श्मय। प्रेवाई के जिवन के लिए श्मय अच्छा गुजरेगा। प्रेम शम्बंदों में शमसिया आने की शमभावना यह श्मय नहीं है। दोस्तों यश्व में अगर आपकी हेल्थ को लेकर बात करें तो दोस्तों आपको मेंटल हेल्थ पर फोकस करना चाहिए दोस्तों इन दिनों में केतु की उपस्तिते से गुदा रोग और चोट अथवा दुरुखटना आधिकी संभावना भी अधिक दिख रही है इसलिए दो दोस्तों यश्व में आपको कोई खोईवी मंडली या पिर किसी खास वेक्तु को फिर से ढूंड लेंगे आपको इसे अधिक आपक्षा नहीं करनी चाहिए आपकी प्रेमी जीवन में आया एक शकारत्मक मोड आपको काफी खुसी दे सकता है यानि दोस्तों आपको सिति की बात करें तो आपको खुद लगेगा कि वयशाय की लिए यस्व में बहुत ही खास होगा दोस्तों आप जम कर विक्री करने कर शमे में रहेंगे दिन भर की ठकान को भूल जाएंगे और अपने उत्पादन जो है उत्पादन चमता को और आर्थिक लाप को आप बढ के विचलित रहने से आपके परदसन में थोड़ा हनेकार प्रभाव भी पड़ेगा ठंडे दिमाग से अपने मन को शंतुलित करने की आप कोशिश करें एक बहतर कल के लिए आप बूरी आत्तों को छोड़ दें इनसे आप दूर रहें दोस्तों इन दिनों में आप योग का अभ्यास भी शुरू करें वह दोस्तों यश में अध्यात्म की शाहता लेने का शही समय है क्योंकि मानसिक जराव को मार भगाने के लिए यह सबसे बहतरिन विकल्प होगा ध्यान और योग आपकी मानसिक मजबुती को बढ़ाने में कारगर सावित होंगे दोस्तों माली श है तो बश अपने आख कान खूले रखने की दोस्तों इन दिनों में कारी छित्र में आपके पर्तिद्वन्दी को अपने गलत कामों का फल मिलेगा कई बार मोवाइल चलाते चलाते आपको शमय का भी पता नहीं चलता और फिर जब आप अपना शमय बर्वात कर चुके होते हैं तो आपको पस्तावा भी होता है दोस्तों बारीज को रोमास से जुड़ा मना जाता है और दोस्तों येश्वर में आप अपने जिवन साती के साथ प्यार के बारिष मैं भी ढुबाब आयोक्त करेंगे दोश्तों येश्वर में आप पारिव ve aghi को जगाने के लिए राहो वहीं हाथ देखकर तीन बार चुमें तत्पत साथ वहीं पाउं धर्ती पर रखें और वहीं पाउं आगे बढ़ाएं ऐसा नित्य परती दिन करेशी निश्चीत रूप से आपका भाग्योधे होगा इसको ब्रांद दोस्तों अगर आपके वहीं पार में मंदी आ गई ह या पिर नुकृ में मंदी आई हुई है तो दोस्तों ये शिय में क्या करना चाहिए दोस्तों किशी भी शाप सीसी में सर्चों का तेल भर कर उस सीसी को किशी तलाब या फिर बहती नदी में डाल दे शिगरी आपकी मंदी खत्म होगे और आपके वह पार में जाना जाएग